दोस्तों, अगर आपने फेसबुक पर अकाउंट बनाया हुआ है और उस अकाउंट को आप यूज नहीं करना चाहते हैं, या फिर आपने फेसबुक पर मल्टीपल अकाउंट बनाए हुए हैं, उनमें से आप मतलब किसी अकाउंट को यूज नहीं करते हैं, तो आप उनमें से किसी भी अकाउंट को Permanently डिलीट कर सकते हैं हमेशा हमेशा के लिए। अगर आप किसी अकाउंट को किसी भी पर्सनल रीजन की वजह से, मतलब आप अपने किसी भी अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं, तो बस आज की वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देख लेना। पूरा प्रोसेस मैं आपको मोबाइल की स्क्रीन पर लाइव करके दिखाऊंगा, यानी कि आपको अपने फेसबुक अकाउंट को डिलीट करना मैं आज की वीडियो में आपको सिखा दूंगा। तो काफ़ी सिंपल वीडियो है, छोटी सी वीडियो है, उस वीडियो को एंड तक देख लेना और चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको दिखाता हूँ कि अकाउंट डिलीट कैसे कर सकते हैं फेसबुक का। तो मोबाइल की स्क्रीन आपको सामने नज़र आ रही होगी यहाँ पर। तो सबसे पहले आपको फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है और फेसबुक में आपका वही अकाउंट लॉगिन होना ज़रूरी है जिस अकाउंट को आप डिलीट करना चाहते हैं। ऐसा नहीं है कि आप आपका अकाउंट लॉगिन नहीं है आपके मोबाइल में और आप किसी अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं तो आपका अकाउंट बिना लॉगिन किए डिलीट नहीं होगा। तो आपका अकाउंट यहाँ पर फेसबुक में ओपन है, लॉगिन है। तो अब आपको ऊपर ही ऊपर कॉर्नर में थ्री लाइन्स दिखेगी, यहाँ पर राइट ऑफ कॉर्नर में थ्री लाइन्स पर क्लिक कर देना है। थ्री लाइन्स पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे ही नीचे सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का ऑप्शन दिखेगा। फिर इस पर क्लिक करके आपको सेटिंग्स का ऑप्शन दिख जाएगा, आपको सेटिंग्स में चले जाना है। तो सेटिंग्स में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ऊपर ही ऊपर प्रोफाइल का ऑप्शन है, इसमें थोड़ा सा नीचे चलना है आपको। नीचे आपको एक ऑप्शन दिखेगा यहाँ पर एक्सेस एंड कंट्रोल का, तो एक्सेस एंड कंट्रोल पर आपको क्लिक कर देना है। एक्सेस एंड कंट्रोल पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर नए पेज पर आ जाएंगे, जहाँ पर शो हो रहा है आपको एक ऑप्शन ऊपर ही ऊपर डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन। तो डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करते ही आप पहुंच जाएंगे इस वाले पेज पर, जहां पर आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, डीएक्टिवेट अकाउंट और डिलीट अकाउंट। तो यहाँ से आप अपने अकाउंट को टेम्परेरीली डीएक्टिवेट भी कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल हमें अपने फेसबुक अकाउंट को Permanently यानी हमेशा हमेशा के लिए डिलीट करना है। तो हमेशा के लिए डिलीट करने के लिए आपको डिलीट अकाउंट पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर जो नीचे शो हो रहा है ब्लू कलर में कंटिन्यू टू अकाउंट डिलीशन, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू टू अकाउंट डिलीशन वाले ऑप्शन पर क्लिक किया और आपको यहाँ पर ऊपर ही ऊपर लिखा हुआ दिखाई देगा before you delete we may be able to help, यानी आपको कोई हेल्प चाहिए, मतलब आप अपने अकाउंट को डिलीट कर रहे हैं, हो सकता है आपके साथ कोई प्रॉब्लम हो, तो इनमें से आप किसी भी ऑप्शन पर क्लिक करके अगर आपको यहाँ से हेल्प मिलती है तो आप यहाँ पर क्लिक करके यहाँ से हेल्प ले सकते हैं। नहीं तो आपको कंटिन्यू टू अकाउंट डिलीशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है अगर आप अकाउंट डिलीट करना चाहते हैं तो। तो यहाँ पर आ गए हम नए पेज पर, यहाँ पर शो हो रहा है Permanently डिलीट अकाउंट। यहाँ पर आपको बिल्कुल नीचे चलते जाना है। अगर इन्फॉर्मेशन डाउनलोड करनी है, कोई डेटा वगैरह तो फेसबुक आप डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो ऐसे सब कुछ डिलीट हो जाएगा। कोई इन्फॉर्मेशन ट्रांसफ़र करनी है तो आप इनको रीड कर सकते हैं वैसे, नहीं तो आपको नीचे ही नीचे आ जाना है और डिलीट अकाउंट का ऑप्शन ब्लू कलर में नीचे ही नीचे शो हो रहा है, डिलीट अकाउंट पर क्लिक कर देना है। डिलीट अकाउंट पर क्लिक किया और अब आपको अब कंफर्म करना है कि भाई ये आपका ही अकाउंट है। हो सकता है आपने किसी को भी मोबाइल ले लिया हो और वहाँ से आप उसके अकाउंट को डिलीट कर रहे हो, या आपका मोबाइल कोई ले सकता है और आपके मोबाइल से अपने आपके फेसबुक अकाउंट को डिलीट कर सकता है। तो इसलिए फेसबुक कंफर्म करता है कि भाई आपका ही अकाउंट है, एक बार कंफर्म कर दीजिए, यानी कि अपने फेसबुक अकाउंट का यहाँ पर पासवर्ड डाल दीजिए। तो अपने फेसबुक अकाउंट का पर पासवर्ड डाल देना है। पासवर्ड डालने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है।
तो कंटिन्यू पर क्लिक करते आपसे फिर से पूछा जाएगा यहाँ पर कंफर्म परमानेंट अकाउंट डिलीशन। तो आपको फिर से अकाउंट डिलीशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, डिलीट अकाउंट वाले ऑप्शन पर। डिलीट अकाउंट पर क्लिक किया तो डिलीट अकाउंट पर क्लिक करते आप देख सकते हैं season expired, please log in again. और पीछे दिखाता हूँ आपको, ओके पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ से देख सकते हैं मैंने मेरा अकाउंट यहाँ से आज की डेट में डिलीट किया है। तो मेरे पास मैसेज आ गया है कि आपका यहाँ पर अकाउंट शेड्यूल कर दिया है, यानी उनतीस जनवरी 2023 को मेरा अकाउंट डिलीट हो जाएगा। यानी जब भी आप अकाउंट डिलीट करेंगे तो डिलीट करने की डेट से 30 दिन के बाद आपका Facebook account delete होगा। यानी कि आज आपने डिलीट किया है तो 30 दिन के बाद आपका Permanently अकाउंट डिलीट हो जाएगा, यानी आज की आज डिलीट हो जाएगा। ये फेसबुक का ही प्रोसेस है, मेरा कोई प्रोसेस नहीं है यहाँ पर। कई लोग मुझसे सवाल करते हैं कि भाई आज डिलीट क्यों नहीं हो रहा है, तो फेसबुक का ही फेसबुक की ही पॉलिसी है। जब भी आप अपना Facebook account delete करेंगे या फिर Instagram का डिलीट करेंगे, किसी भी अकाउंट को डिलीट करते हैं तो वहाँ पर तीस दिन का टाइम तो लगता ही लगता है। तो तीस दिन से पहले आपका अकाउंट डिलीट नहीं होगा। डिलीट की रिक्वेस्ट आपने डाल दी है, तीस दिन के बाद आपका Facebook account यहाँ से Permanently डिलीट हो जाएगा। अगर आपका माइंड चेंज होता है, Facebook account delete नहीं करना चाहते हैं, गलती से हो गया है, तो फिर से आपको लॉगिन कर लेना है। और लॉगिन करने के बाद देख सकते हैं फिर से आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आपका अकाउंट फिर से यूज करना चाहते हैं लॉगिन कर लेना, और Permanently डिलीट करना चाहते हैं तो तीस दिन से पहले पहले कहीं पर भी लॉगिन मत करना। लॉगिन करने के बाद डिलीट नहीं होगा, और लॉगिन नहीं करेंगे तीस दिन तक तो डिलीट हो जाएगा हमेशा हमेशा के लिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये प्रोसेस समझ में आ गया होगा, और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल पर आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।